दोस्तों Oppo ने Flipkart पे टीजर के थ्रू अनाउंस किया है कि उनका नया फोन जो है जल्द ही इंडिया में लॉन्च किया जाएगा, जो कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आएगा। और ये फोन अब तक का सबसे चीपेस्ट फोन होने वाला है जिसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा। इससे पहले जो है Vivo V eleven Pro smartphone था जो कि छब्बीस हजार रुपए में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ मिल रहा था। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि फिलहाल जो है Oppo का एक ही फोन है जो कि चाइना में लॉन्च किया गया है। फोन का नाम है Oppo K1, जो कि आपको कम प्राइस रेंज में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है। और ये फोन जो है चाइना में अक्टूबर 2018 में लॉन्च किया गया था। दोस्तों Oppo K1 smartphone के full detail specification and features के बारे में बात करूं तो ये फोन जो एक मिड रेंज प्राइस रेंज का फोन है जिसमें आपको डिजाइन काफी अच्छा मिलता है। Oppo K1 smartphone आपको gradient colour and glossy design के साथ मिलता है, जिसमें आपको रेयर पैनल पे जो है हॉरिजॉन्टली ड्यूल रेयर कैमरा का सेटअप मिलता है। फोन के कॉर्नर आपको राउंडेड एंड कर्व्ड दिए गए हैं। Oppo K1 smartphone में आपको जो है 6.4 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ आता है। 19 बाई नाइन के एस्पेक्ट रेशियो में आपको इसमें बेजल बहुत ही कम दिए गए हैं। साथ ही आपको डिस्प्ले पे जो है फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, यानी आपको इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलता है। दोस्तों Oppo K1 smartphone में आपको जो है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 660 का प्रोसेसर मिलता है, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। और ये प्रोसेसर मिड रेंज प्राइस में काफी पावरफुल और बैटरी एफिशिएंट प्रोसेसर है। इसमें आपको जो है एड्रीनो का 512 का जीपीयू मिलता है। फोन में आपको कलर 5.2 ओएस के साथ एंड्रॉइड का ओरियो देखने मिलेगा। ये फोन आपको दो वेरिएंट में देखने मिलेगा, जिसमें आपको four G B RAM, sixty four G B ROM and six G B RAM, sixty four G B ROM वाले वेरिएंट दिए गए हैं। Oppo K1 smartphone के कैमरा की बात करूँ तो इसमें आपको जो है ड्यूल रेयर कैमरा का सेटअप मिलता है, जिसमें आपको 16 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर मिलता है एपर्चर एफ 1.7 के साथ, तो 2 मेगापिक्सल का सेकेंडरी डेप्थ सेंसर दिया गया है। कैमरे से आप इजीली 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग शूट कर सकते हैं। Oppo K1 smartphone में आपको 25 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है एपर्चर एफ 2.0 के साथ। कैमरे में आपको एआई बेस्ड कई सारे फीचर देखने मिलते हैं। दोस्तों इस फोन में आपको जो है छत्तीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है, उसके साथ आपको इसमें जो है फेस अनलॉक और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। दोस्तों Oppo K1 smartphone जो है ऑलरेडी चाइना में लॉन्च किया गया है, जिसके प्राइस को अगर कन्वर्ट करके मैं आपको बताऊं तो ये फोन जो है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में इंडिया में लॉन्च किया जा सकता है। और अगर मेरे हिसाब से एक्सपेक्टेड प्राइस की बात करूं तो Oppo K1 smartphone के four G B RAM sixty four G B ROM वाला वेरिएंट इंडिया में सत्रह हजार रुपए में, तो six G B RAM sixty four G B ROM वाला वेरिएंट यहाँ पे उन्नीस हजार रुपए में लॉन्च किया जा सकता है। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है Oppo K1 smartphone के बारे में? आपकी राय मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स आज का इन्फॉर्मेशनल वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले, और ऐसे वीडियो के लिए आप हमारे चैनल ADTech को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you for watching friends, मिलते हैं अगले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye friends.